चलो स्टूडेंट, आज हम लोग फिर से एक अहम टॉपिक देखते हैं जो आपका राइटिंग स्किल का टॉपिक है, स्पीच राइटिंग। आप जानते हो स्पीच करना सबको आता नहीं है, ठीक है। तो स्पीच कैसे करना है ये भी एक इंपॉर्टेंट है, लोगों के सामने किस तरह से बताना है, बात करना है, ये भी एक तरह से पर्सनालिटी डेवलपमेंट का पार्ट होता है, ठीक है। और इस ये बोलते स्टेज फियर जिसके अंदर होता है ना, वो लोगों के सामने स्पीच नहीं कर पाता, ठीक है। तो अच्छा ऑरेटर है ना, अच्छा स्पीकर वही होता है जो बेहतर ढंग से अपना, अपनी जो बात है सबके सामने रख सके। तो चलो देखते हैं किस तरह से हमें लिखना है, क्योंकि आपको स्पीच तो करना नहीं खड़े होकर, आपको तो सिर्फ लिखना है, ठीक है। तो चलो देखते हैं how to attempt the question. Question को हमें कैसे अटेम्प्ट करना आपको मालूम होगा। आपके जो क्वेश्चन रहता है राइटिंग स्किल के अंदर, या तो आपको स्पीच लिखना रहता है या तो काउंटर व्यू और व्यू लिखना रहता है, ठीक है। व्यू और काउंटर व्यू करना रहता है। तो हम लोग स्पीच देख लेंगे, क्योंकि स्पीच क्या रहता है, एक तरह से आपने ऐसे वगैरह पढ़ा हुआ है बहुत पहले, बस थोड़ा सा उसको चेंज करके लिख देना है, शुरू और आखिर का हल्का सा चेंज कर दो, बन गया आपका स्पीच, ठीक है। तो जो लोग इस, आ, ऐसे राइटिंग वगैरह अच्छे से करते रहे उनके लिए स्पीच भारी नहीं पड़ेगा, बस स्टार्टिंग थोड़ा चेंज करना और एंडिंग थोड़ा चेंज कर देना, बस हो गया आपका स्पीच, ठीक है। तो how to attempt the question, this activity involves writing a formal paragraph on the topic given for the speech, ठीक है। एक फॉर्मल पैराग्राफ के हिसाब से अपने को लिखना है। पहला पॉइंट ये हो गया, ठीक है, ये पहला पॉइंट हो गया आपका। उसके बाद क्या करना है, to objective of the speech is to express the convey your opinions. तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है, हमें अपना जो ओपिनियन है उसको लोगों तक पहुंचाना, अपना मैसेज उसको पहुंचाना है, व्यूज नॉलेज हमें लोगों तक, अपना थॉट जो है लोगों तक, यानी कि ऑडियंस जो बैठे रहेंगे उनको अपनी बातें पहुंचाना है, ठीक है। Begin with address to the audience. Begin कैसे करना है बोला है, देखो लेडीज एंड जेंटलमैन, है ना, ladies and gentleman I am here, ऐसा ये भी बोल सकते हो। <laughs> My dear teachers and friend, या तो ऐसा बोल सकते हो my dear teachers and my friends, या फिर ऐसा भी बोल सकते हो कैसा, respected principal, beloved teachers and my dear friends, I am here for you, ठीक है। It is the address should be appropriate for the audience that you are addressing. और जो यहाँ पे क्या बोला है, जो एड्रेस है यानी किस तरह से उनको बता रहे हो, ये इंपॉर्टेंट करता है जो ऑडियंस है उनके ऊपर, ठीक है। तो जैसे ऑडियंस रहेगा उसके हिसाब से आपको इस्तेमाल करना है। लेडीज एंड जेंटलमैन करना है जहां पे आम पब्लिक रहेगी, जहां पे टीचर्स होंगे, हमारे, हमारे दोस्त होंगे, वहां पे क्या लिखना है, रिस्पेक्टेड टीचर्स, है ना, डियर टीचर्स एंड फ्रेंड्स बोलना है। जहां पे प्रिंसिपल भी बैठे रहेंगे वहां पे रिस्पेक्टेड प्रिंसिपल्स, डियर टीचर्स और my friend, my dear friend, सबको ले लेने का है। क्लियर।
Your statement must be directly address to the audience. आपका स्टेटमेंट डायरेक्ट क्या करेगा, पब्लिक को बोलेगा, ऑडियंस को बोलेगा, ठीक है। और उसके अंदर the language should be formal and tense, tone serious. तो लैंग्वेज होना चाहिए फॉर्मल होना चाहिए, बहुत सादा होना चाहिए कि हर बंदे को समझ में आ जाए हमारी बातें। तो इसको आसान भाषा में लिखना है, ठीक है, ईजी लैंग्वेज में। और टोन थोड़ा सीरियस होना चाहिए, जहां सीरियस हो वहां पे सीरियस लिखना, ठीक है। You will be given points, questions, news items, it is as a guideline. और इसके अंदर आपको गाइडलाइन मिल ही जाएगा, कुछ पॉइंट्स दिए रहते क्वेश्चन में, उस पॉइंट्स का इस्तेमाल करते हुए हम लोगों का क्या रहता है, पूरा का पूरा लिखना रहता है। End off with situation, salutation such a Jai Hind, thank you, it is. अब एंड करना रहेगा तो जय हिंद कब बोलोगे, जब इंडिपेंडेंस डे रहेगा या फिर 26 जनवरी रहेगा, तब आप क्या करोगे, उस जगह पर आप इस्तेमाल क्या करोगे भाई, जय हिंद का इस्तेमाल करोगे। और नॉर्मल कोई फंक्शन रहेगा या प्रोग्राम रहेगा वहां पर आप क्या इस्तेमाल करोगे, thank you इस्तेमाल करोगे, ठीक है। चलो एक स्पीच ले लेते हैं, उसको देखते हैं, बट उससे पहले हम लोग देख लेते हैं मार्क्स कहाँ मिलेगा। बिगनिंग हमारा और कंक्लूजन अगर अच्छा होगा तो वहां पे हमको क्या मिलेगा, एक मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। Use of given points and additional points, आप जो भी पॉइंट्स दिया रहेगा उस पॉइंट्स का सही तौर से इस्तेमाल करोगे, एंडिंग सही करोगे तो मिल जाएगा। Appropriate sequence and flow of language, language का फ्लो और सीक्वेंस भी जरूरी है इसके अंदर, उसका भी इस्तेमाल करना जरूरी है, ठीक है। आगे बोले use of appropriate grammatical structure, grammatically structure का भी यूज करना बहुत ज्यादा जरूरी है, यानी ग्रामर का पार्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। विदाउट ग्रामर आपको जरा भी उल्टा सीधा लिखे तो मार्क्स कट जाएगा, ठीक है। तो मैं बार बार बोलते आया हूँ, ग्रामर और स्पेलिंग आपका बेहतर है, और एक सीक्वेंस का एक ऑर्डर ले लिया आपने तो आसानी से आपको पूरे में से पांच में से चार से साढ़े चार मार्क्स मिल जाएंगे, that is enough, ठीक है। चलो आगे बढ़ते कुछ एग्जाम्पल लेकर समझते हैं, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे कुछ पॉइंट दिया है, prepare speech on the issue advantage of cashless, advantage advantages of cashless दिया है। इसके ऊपर हम लोगों को क्या लिखना है, कि स्पीच लिखना है। और पहला पॉइंट दिया है कन्वीनियंस, और सेकंड पॉइंट दिया है curbing black money, third point दिया है प्रिवेंटिंग टैक्स इवेजन, है ना। फिर चौथा दे दिया है सेविंग पेपर दे दिया है, ओके। फिर प्रिवेंटिंग इलीगल ट्रांजैक्शन से बचना, तो ये चीज़ें दे दी है। अब इन पे पॉइंट लेकर हम लोगों को क्या लिखना है, स्पीच लिखना है। एडवांटेजेस ऑफ कैशलेस ट्रांजैक्शन, ये आपने हेडिंग डाल दिया, पहला काम ये करोगे। फिर स्टार्ट कैसे करोगे, respected teachers and my dear friends, ये आपने हेडिंग डाल दिया है ना, जैसा यहाँ पे दिया है कि सिर्फ इतना ही बोला कि कहाँ स्पीच हो रहा है ये नहीं बताया, तो डायरेक्ट हमने क्या कर दिया, यहाँ पे लिख दिया रिस्पेक्टेड टीचर्स, या टीचर्स आएगा, डबल एस एस लगा दो, teachers and my dear friend, ठीक है। टुडे आई, आई जो भी नाम है लिख दिया यहाँ पे, आई ही लिखना आप, एक्स वाई जेड लिखना वहाँ पे, ठीक है। आई के बाद एक्स वाई जेड लिखना, आपको अपना नाम नहीं लिखना है। Will say a few words on a topic which is a everybody lips, ठीक है।
तो मैं यहाँ पे कुछ वर्ड्स बोलूँगा जो आजकल सबके ज़ुबान पे है और सबको मालूम है कि कैशलेस का दौर है, है ना, और पेटीएम हो गया, फ़ोन पे हो गया, हर कोई इस्तेमाल कर रहा है। Topic which is a everybody lips, which can be called the flavour of the day, है ना, जिसको हम लोग बोल सकते हैं फ्लेवर ऑफ द डे बोल सकते हैं। Yes, that topic is a cashless transaction, और यही टॉपिक हमारा क्या है, कैशलेस ट्रांजैक्शन है, ठीक है। However, I will speak only about the many obvious advantages, for the disadvantages are very few, ठीक है। मैं कई एडवांटेजेस की बात करूंगा, बट जो हमारा जो है डिसएडवांटेजेस है बहुत कम है, ठीक है। It is the digital era today. आजकल का ईरा कौन सा डिजिटल ईरा है टुडे, और with the technology ruling the world, और टेक्नोलॉजी के ही ऊपर क्या हुआ, दुनिया चल रही है। क्लियर? अब आगे बोलना है अपने को, under the such condition it is only natural to adopt cashless transaction. This is not only convenient but also saves the paper on which the present currency notes are printed. और ये जो है बहुत कन्वीनियंट नहीं है, बहुत आरामदायक के अलावा इससे फ़ायदा और भी क्या है कि हम लोग पेपर का बचत कर सकते हैं, ठीक है। जो पेपर दुनिया भर के छपते हैं, जिसके ऊपर नोट छपता है, उसकी बचत कर सकती है, ओके। और कैशलेस बहुत आराम होता है, फ़ौरन हो जाता है, ठीक है। कभी कभी नेटवर्क का प्रॉब्लम भी होता है, वो सब आगे बाद में आपको लिखना है अगर यहाँ पर नहीं है तो, ठीक है। और क्या बोला है, one of our greatest is illegal transaction and black money can be avoided. We can walk safely on our roads as there is no risk of being robbed और our pocket being picked, ठीक है। तो पहले क्या है, जेब से पर्स चोरी हो जाता है, मूवीज में तो आपने बहुत देखा है, जेब से चोर उठाता है और भीड़ भाड़ में पैसा निकाल के चले देता है। तो अब कैशलेस में उतना झंझट नहीं है अपने को। कैशलेस में क्या रहता है, काफ़ी अपने को प्रॉब्लम से बच जाते हैं हम लोग, कोई चोरी चमारी का डर नहीं रहता है, आराम से ट्रांजैक्शन कर सकती है। और बहुत ज़्यादा गड्डी लेके, पहले क्या होता था, गांव वगैरह में जाते थे ना, गांव से शहर की तरफ लोग आते थे या शहर से गांव की तरफ जाते थे, तो पैसे बहुत ज़्यादा लेके जाते थे, तो क्या डर लगता था, क्योंकि शादी ब्याह में जाना रहता था तो डर लगता था। अब कैशलेस में क्या हो गया, कुछ भी हुआ है ना, तंबू वाले को, बम्बू वाले को, जिसको भी है, ठीक है, और किसी और को है ना, जो शादी वाला है, हाँ, टेंट वाला है, बर्तन वाला है, खाने वाला है, सबको फटाफट फटाफट हम लोग क्या करते हैं, ट्रांजैक्शन कर देते हैं मनी, बिना है ना पैसे लिए डायरेक्ट हम लोग उसके अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं। तो ये कैशलेस ट्रांजैक्शन का बेनिफिट है। तो ये सारे बेनिफिट्स आपको बता देने का। शुरू में क्या करना है, है ना, उसके बारे में इंट्रोडक्शन करना है, बेहतर ढंग से करना है। पहला क्या रहता है, सबको आ, बताना है, जो टीचर्स हैं उनको, ऑडियंस को एक मुखातिब करना है, उनसे बात करना है, फिर उसके बाद धीरे धीरे शुरू करना और लास्ट में क्या करना है, थैंक यू करके एंड कर देना है, ठीक है। इसमें बहुत ज़्यादा सोचने वाला नहीं, ऐसे जैसा ही लिखना है, बस स्टार्टिंग अच्छा करना है और स्टार्टिंग में ये सब लगा देना है आपको, respected teachers my dear friend लगा देने का, और शुरू में जो है डेट टुडे जो भी है वो डेट लिख देना, अगर छब्बीस जनवरी रहेगा तो लिख देने का, इंडिपेंडेंट डे वगैरह रहता है तो उसके हिसाब से लिख देने का। फिर यहाँ पे एक्स वाई जेड लिखा, फिर टॉपिक वगैरह का नाम दे दिया, वो देने के बाद बाकी जैसा ऐसे लिखते हैं वैसे चिपका दो, ठीक है, बहुत ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। एंडिंग में थैंक यू करके काम तमाम कर देना, एक अच्छा एंडिंग करके थैंक यू करके काम तमाम कर देना, ठीक है। मेरे ख्याल से सबको समझ में आ गया होगा। और बहुत सारे जो है पीडीएफ्स वगैरह आपको हमारे telegram channel पे मिल जाएंगे, जाइए उसको ज्वाइन करिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। और।